Hello everyone, this is Pawan Sharma and I welcome you all to my channel. Guys, बात करते हैं रिकैप के बारे में। रिकैप में हम बेसिकली बैक टेस्टिंग करते हैं। आपने सुना भी होगा, कोई भी स्ट्रेटजी आप लेके आते हैं तो उस स्ट्रेटजी की बोला जाता है कि कम से कम तीन चार महीने तक जो है बैक टेस्टिंग कीजिए। तो इन अ वे ये रिकैप वीडियोस आपके लिए ये बताने के लिए नहीं होता है कि आपने कहां एंट्री लेना कहां मिस हो गया। ये आपके लिए एक पर्टिकुलर स्ट्रेटजी, क्योंकि मेरा जो मेथड है वो एक ही है, तो उस स्ट्रेटजी पे हम बार बार रीटेस्ट जो है, जो बैक टेस्ट कर रहे हैं, वो आपको आगे चल के बहुत फायदा करने वाला है। तो प्लीज बने रहिए और कहां कहां आपसे गलती हुई और कहां कहां पे आपको अवॉइड करना चाहिए था, ये बात का आपको जो है हम इन वीडियोस में बता रहे हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले करते हैं निफ्टी से। ओके, निफ्टी ने कल बड़ा इंटरेस्टिंग दिन रहा। अगर आप पूरा दिन की बात करें निफ्टी में, तो निफ्टी में हमें अप मूव भी देखने को मिला, डाउनफॉल भी देखने को मिला और कंसोलिडेशन भी मिला। मतलब एक ही दिन में सारी की सारी जो है मूवमेंट हमें देखने को मिली। ये जो गैप अप था, इस गैप अप का रीजन था फार्मा स्टॉक्स, और ये जो फॉल का रीजन था ये था बैंक्स। बैंक्स कह लीजिए, फाइनेंशियल कह लीजिए, एक ही बात है। तो अब आपको ये डिसाइड करना होता है कि कौन जीता, बैंक्स जीते या फार्मा जीता, क्योंकि फार्मा का जो है वेटेज इंडेक्स के ऊपर थोड़ा होता है, बैंक्स का वेटेज बड़ा होता है। तो अगर बैंक्स ने अगेंस्ट सोच लिया है फार्मा के जाने के से, तो समझ जाइएगा कि रुकने वाले नहीं है, फिर वो फॉल आएगा। तो ये जो है आपको ध्यान रखना है। और एक बात आपको मैंने बताया था कि बार बार जो है, जैसे हमने आपके लिए ये लाइन भी प्लॉट करके रखा था कि लाइन के साथ में आप इस ट्रेड को, I think 570 का लाइन था, 11 570 के अराउंड मैंने एक लाइन प्लॉट किया था, जिसमें मैंने आपको बताया था कि अगर ये ब्रेक हो जाती है तो आपको जो है उस पर आप बाई साइड में जा सकते हैं, लेकिन वो उसी रेंज में ट्रेड करता रहा यहीं पे आसपास में, और फिर एक बड़ा सा फॉल देखने को मिला। रीजन बताया जा रहा है कि जो है नए कोरोना वायरस के केसेस जो लगातार यूरोप में और बाकी कंट्रीज में एकदम स्पाइक अप किया है लास्ट 48 आवर्स में, एक तो वो रीजन है। दूसरा जो है, जब कोई चीज पॉजिटिव नहीं रहती ना हमारे पास में, आप समझिएगा, मार्केट को करंट कंडीशन को ओवरकम कब किया जाता है कि जब हमारे पास में कोई अच्छी चीज हो। अभी जो था फेड मीटिंग था एक रीजन, उसके अलावा कोई रीजन नहीं था। तो अब अगर उसको हटा दिया जाए तो हर चीज नेगेटिव फिर दिखना शुरू हो जाती है। तो पर्दा हट गया पॉजिटिविटी का, तो सारी चीज नेगेटिव दिखनी शुरू हो गई। तो ये एक रीजन था। लेकिन ये अच्छी बात रहा कि उसने फिर से जो है 500 के ऊपर अपने आप को आके होल्ड कर लिया। तो ये जो पॉइंट था, ये बात रखिएगा कि जब भी लेवल्स की बात करें तो लेवल्स में कहां पे क्लोजिंग हुआ है एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है। तो अगर ये वापस जो अगर 500 से नीचे गिरेगा तो इसके पास में अभी भी 11400 का और 300 का स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है।
तो जब मैं बार बार आपसे कह रहा हूं कि जब तक 300 के ऊपर है तब तक बाय ऑन डिप्स बना रहेगा, जब वो 300 को ब्रेक कर देगा तब हम देखेंगे हमें अगला पॉइंट क्या करना है। चलिए रिकैप करते हैं बैंक निफ्टी के बारे में। बैंक निफ्टी ने एक बार भी जो है उठा नहीं था। आपको याद हो मैंने आपसे कहा था कि 22,350 का जो है एक सपोर्ट है, जो है अभी यहां पे हम थे तो रेसिस्टेंस बन गया था, और अगर ये इसके ऊपर ओपन हुआ तो डेफिनेटली सपोर्ट बन गया। तो देखिए पूरा दिन जो है उसी सपोर्ट को हिट करने में लगा रहा और वहां से उसने फॉल किया। तो लेवल्स वही आ गए 350 और ऊपर मैंने कहा था 22 जो है 550 का रहेगा। अगर इसको ब्रेक किया तो ये ऊपर की तरफ जा सकता है, नीचे ब्रेक किया तो ये नीचे आएगा। तो देखिए एक ही दिन में मैंने कहा था अगर ये ब्रेक होगा तो 22,000 का पहला लेवल रहेगा और 21,900 का सेकंड लेवल रहेगा। तो ये फॉल हमें बताता है कि हमारा जो है सपोर्ट वीक रहा और इमीडिएटली हमें उसमें फॉल देखने को मिला। फ्रेंड्स, अगर आपको स्टॉक मार्केट को प्राइमरी सोर्स ऑफ इनकम बनाना है इन फ्यूचर, तो आपको जो है chart reading, proper stock selections, कैसे लेवल्स को आइडेंटिफाई करते हैं और कैसे आपको ये पता करना है कि आज मार्केट में पॉजिटिविटी रहेगी या नेगेटिविटी रहेगी, तो उसके लिए आपके पास में एक प्रॉपर नॉलेज होना चाहिए। उसके लिए आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं हमारे टेक्निकल ऑनलाइन प्रोग्राम पर, जिसमें आपको ये हर चीज सिखाई जाती है। लेकिन अगर आपके पास में टाइम कम है, आप नहीं चाहते चार्ट ट्रेडिंग करना, तो आप थोड़ी सी नॉलेज के साथ में, मतलब आज मार्केट ऊपर जा सकता है या मार्केट ऊपर नहीं जा सकता, उस बेसिस पे भी आप ट्रेड कर सकते हैं। मार्केट रेंज बाउंड हो तो भी आप पैसा कमा सकते हैं। उसके लिए आपको Options Strategy सीखना पड़ेगा जो हमारे वीकेंड क्लासेस होते हैं। तो अगर आपको दोनों प्रोग्राम के बारे में ज्यादा जानना है तो आप हमें कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं nine seven double one four double one double zero seven to know more about our training program. तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। बात करें अगर कॉनकॉर की, कॉनकॉर में देखिए ये था हमारा दिन शुरुआत हुआ, पहला बड़ा कैंडल बना, उसके बाद कॉनकॉर ने यहां पे अपने आप को कंसोलिडेट किया और एक बड़ी मूवमेंट हमें देखने को मिली। अगर आप बाइंग प्राइस देखें कॉनकॉर का तो मैंने आपको 392 बताया, तो 392 पे एग्जैक्टली आपने बाई हुआ और 396 पे जो है हमारा कह सकते हैं फर्स्ट टारगेट हमारा यहाँ पे हिट हुआ इन कॉनकॉर। ठीक है, क्लियर, कोई वो नहीं कि यहाँ पे आपको कुछ सोचना पड़ेगा, कंसोलिडेशन आराम से हो रहा था यहाँ पे। आइशर मोटर की, आइशर मोटर का मैंने आपसे कहा था कि जो राउंडिंग बॉटम है ना, ये अगर ये ब्रेक होता है तो इसके पास दो रीजन थे हमारे पास। पहला रीजन था राउंडिंग बॉटम जो है, और अगर बात करें दूसरे रीजन की तो दूसरा रीजन था हमारा श्राद्ध का खत्म होना। देखिए रूरल एरिया में जो है ट्रैक्टर्स की सेल लगातार बढ़ रही है, क्योंकि जो अभी इंपैक्ट हुआ था हमारे जो है क्रॉप्स वगैरह को, उसको रिकवर करने के लिए ट्रैक्टर की सेल बहुत ज्यादा हो गई है। और अभी जो ये लॉकडाउन खत्म हुआ है उसमें कमर्शियल व्हीकल्स का भी काफी बाइंग चल रहा है। अगर आपने अशोक लीलैंड देखा होगा उसका भी यही रीजन था कि अभी अचानक बूस्ट हुआ है, क्योंकि उन्होंने एलएमबी लाइट मोटर व्हीकल निकाले हैं क्योंकि उसकी डिमांड ज्यादा है, जो आयशर मोटर ऑलरेडी उसके अंदर पहले भी है। तो ये सब चीजों को ध्यान रखिएगा कि क्या जो रीजन था। और देखिए यहां से मैंने आपसे कहा था अगर ये जो राउंडिंग बॉटम ब्रेक होगा तो एक बार सीधा जो है हमारा 2200 तक जाएगा और इसने हमारे दोनों टारगेट को हिट किया, सेकंड टारगेट हिट इसमें हमारा हुआ, तो सिर्फ एक रीजन की वजह से। ओके, अगली बात करें, अगला है हमारा गोदरेज कंज्यूमर प्रोडक्ट। पहला कैंडल हमारा यहां पे आया, ठीक है, उसके बाद में फॉल होता चला गया। तो जब मैंने कहा है कि कैंडल जब लगातार फॉल करती जा रही है तो रुकिए, रुकने से क्या होगा, वो कहीं ना कहीं कंसोलिडेट करेगा, जहां वो रुकेगा वही कंसोलिडेशन होता है। या तो आपका कंसोलिडेशन यहां दिख रहा है, पहला, दूसरा, तीसरा, ये देखिए, तो वो भी साइन कर रहा है कि यहां से फॉल आएगा। अगर फिर भी आपने मिस कर दिया तो यहां पे कंसोलिडेशन हो रहा है जहां पे आपको मिला। तो यहां से बॉटम आउट से 696 से लेके and it went up all till जो है 726, और हमारा जो टारगेट था वो 730 का सेकंड 727 तक गया है। तो हमारा जो सेकंड टारगेट था वो 730 का था, तो almost close to second target, और वो भी नीचे से, बॉटम आउट से, ऊपर से नहीं। आप 715 से बात नहीं कर रहे हैं, आप यहां बात नहीं कर रहे, आप ऑलमोस्ट 698 से बात कर रहे हैं, जिसमें आपका हो सकता है पहला जो है टारगेट 705 से 697 का पहला टारगेट था। तो फर्स्ट टारगेट जो है हमारा सेल की तरफ भी हिट हुआ और फिर ऑलमोस्ट दो टारगेट हमारे बाय की तरफ भी हिट हुए इन कंज्यूमर प्रोडक्ट्स। अगला था प्रॉपर्टीज, जो आयशर मोटर के लिए मैंने कहा था, वही मैंने कहा था कि इस पे जो है मेरा बाइंग इनिशिएट ज्यादा है, क्योंकि जब भी देखिए पास्ट जो है, नए ट्रेडर का मतलब ये होता है कि आपको पास्ट के बारे में नहीं पता होता। अब जो भी इवेंट्स आते हैं, जो भी फेस्टिवल्स आते हैं, जो पुराने हो चुके हैं, हिस्ट्री जैसे अपने आप को रिपीट करती है स्टॉक मार्केट में, उसका मतलब सीधा सीधा होता है कि जो पहले हो चुका है ना वो फिर से रिपीट करेगा। तो अगर आप जो है पिछले साल का चार्ट जाके देखेंगे सेम डे पे, तो आप जब श्राद्ध खत्म हुए तो आपको दिखेगा कि ये जो है बाउंस आपको वहां भी देखने को मिलेगा, क्योंकि नई बुकिंग्स बहुत ज्यादा आती हैं, जो वेट कर रहे होते हैं बहुत से लोग बुकिंग करने के लिए, वो उसके बाद में टोकन अमाउंट देना शुरू करते हैं, बुकिंग देना शुरू कर देते हैं for their vehicles and for their properties. और वही रीजन था जिसे आपने देखा एक बड़ा सा हमें राइज देखने को मिला। इट ऑलमोस्ट एट 927, अगर हम बात करें तो 927 का हमारा सेकंड टारगेट था, 927 का यहां पे हमारा सेकंड टारगेट था। तो देखिए एक छोटी सी बात को याद रखने से सिर्फ कि कौन सा दिन, कौन से जो है डेज खत्म हो रहे हैं, आपने डिसाइड हो जाती है कि कहां पे आपको बाय करना है, कहां पे सेल करना है। तो प्लीज सिर्फ चार्ट को देखना सेकेंडरी हो जाता है कभी-कभी, आपको इवेंट्स को भी देखना शुरू करना पड़ेगा, मतलब charts plus events plus your levels and plus your support resistance. तो चारों चीजें मिक्स कर लीजिए और वही हम बैक टेस्टिंग में आपको बता रहे हैं। तो अगर आपको कोई क्वेश्चन निकल के आता तो प्लीज मुझे कमेंट बॉक्स में पूछेगा, और जाने से पहले सब्सक्राइब और लाइक करना मत भूलिएगा अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो। And guys that's all about it. I will see you into my next video. Have a nice day, take care.